दोस्तों, BPSC की भूली बिसरी यादों की इस सीरीज में आपका स्वागत है। दुनिया के सबसे बुजुर्ग निर्वाचित नेता नेता बनने वाले मलेशिया के नव निर्वाचित प्रधानमंत्री डॉक्टर महातिर मोहम्मद, याद रखिएगा, सबसे बुजुर्ग प्रधानमंत्री किस देश के बने? मलेशिया के डॉक्टर महातिर मोहम्मद, काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। भारतीय मूल के लेखक और प्रसिद्ध ब्रिटिश उपन्यासकार सर वी एस नायपाल का निधन हुआ किस तारीख को? तो ये 12 अगस्त 2018 को लंदन में निधन हुआ। आप जानते हैं कि इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था किस वर्ष? 2001। बिल्कुल वी एस नायपाल लेखक थे, 12 अगस्त को निधन हुआ, ध्यान रखिएगा दोस्तों। 12 अगस्त डेट आपको याद होगा, इलाहाबाद की संधि भी हुई थी 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। दो संधियां 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ और 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ, काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी एटीएम कहाँ स्थापित किया गया था जिसे बंद कर दिया गया बाद में? बंगलुरु में। क्रिप्टो करेंसी क्या है? एक डिजिटल करेंसी है, बहुत ज़्यादा इसके बारे में ना पढ़िएगा, आभासी मुद्रा है, बहुत ज़्यादा नहीं, बस जितना मैं बता रहा हूँ पढ़ते जाइए। विश्व का पहला ब्लू बांड जारी करने वाला देश सेशेल्स, काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। एफडीआई का सबसे बड़ा स्रोत भारत में मॉरिशस, दूसरा सिंगापुर। मौजूदा समय में भारत की सबसे तेज दौड़ने वाली ट्रेन का नाम गतिमान एक्सप्रेस, दिल्ली से झांसी के बीच ये चलती है 160 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से। इसके पहले बिना इंजन वाली एक ट्रेन 18 सफलतापूर्वक 180 किलोमीटर प्रति घंटे के अधिक स्पीड से पटरी पर दौड़ी थी, काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा, ध्यान रखिएगा। ये गतिमान एक्सप्रेस, इसकी अधिकतम जो स्पीड है वो 220 किलोमीटर तय की गई है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है, अठारह सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी। इक्कीसवीं सदी का सबसे लंबा पूर्ण चंद्र ग्रहण कब दिखाई दिया था? सत्ताईस अट्ठाईस जुलाई 2018 को, और अब ये अगला 26 जून 2029 को दिखाई देगा, ध्यान रखिएगा। हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने पार्कर सोलर प्रोब, याद रखिएगा दोस्तों, पार्कर सोलर प्रोब काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, Parker solar probe mission launch किया। यह मिशन किस ग्रह के उपग्रह के लिए है? तो सूर्य के अध्ययन के लिए है। अगला है, सौरमंडल के किस ग्रह के बारह अन्य चंद्रमाओं की खोज की गई जिसके कारण उस ग्रह के सबसे अधिक चंद्रमा हो गए हैं? तो ये है बृहस्पति। दोस्तों आप लोग पार्कर सोलर सोलर प्रोब जरूर याद रखिएगा, सूर्य के अध्ययन के लिए नासा का मिशन है।
जीका वायरस जो कि एक आनुवंशिक रोग के रूप में भी सामने आ रहा है, यह किससे फैलता है? तो यह एडीज एजिप्टी मच्छर के काटने से फैलता है। हाल ही में राजस्थान के जयपुर में जीका वायरस के मामले की पुष्टि हुई है। सहारा मरुस्थल दुनिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सहारा मरुस्थल, ध्यान रखिएगा। जबकि दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल, दक्षिण न कहिए आप एशिया कहिए, एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल चीन में गोबी मरुस्थल और दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल वो है थार मरुस्थल। थार मरुस्थल कहाँ है दोस्तों? आप जानते हैं, राजस्थान और पाकिस्तान के बॉर्डर में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो ये सहारा मरुस्थल कितने देशों से घिरा है? ग्यारह देशों से घिरा हुआ है, याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण था। आठ दशमलव पाँच लाख वर्ग किलोमीटर में यह फैला है, ये चर्चा में रहा था। भारत वन स्थिति रिपोर्ट देख लेते हैं। अगर आपसे प्रश्न पूछे वनों और पेड़ों से घिरा हुआ तो आपको चौबीस दशमलव चार प्रतिशत लगाना है, और केवल वन पूछा जाए, केवल वन, तो आपको twenty one point three nine sorry twenty one point five four प्रतिशत लगाना है, ध्यान रखिएगा twenty one point five four percent. केवल वन कितने हैं भारत में? चौबीस दशमलव पाँच चार प्रतिशत। ध्यान रखिए, भारत की वन नीति सबसे पहले उन्नीस सौ बावन में आई, जिसे उन्नीस सौ अट्ठासी में संशोधित किया गया, जिसके अनुसार एक बटे तीन यानी तैंतीस प्रतिशत भाग पर भारत के समतलीय भाग पर वन होनी चाहिए, जबकि लगभग सिक्सटी परसेंट भाग पर क्या होने चाहिए? पहाड़ी भागों पर वन होने चाहिए, पहाड़ी भागों के। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जुलाई और अगस्त माह में आई केरल की बाढ़ को किस स्तर का घोषित किया गया? तो ये एल थ्री स्तर। देखिए दोस्तों, बस फैक्ट पढ़िए, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट की जरूरत नहीं है, बस एल थ्री स्तर जानिए। एल थ्री वो स्तर होता है जिसमें केंद्र, राज्य और जिला प्रशासन तीनों मदद करते हैं। काफ़ी बड़ी तबाही थी। जीवन के लिए रीफ, रीफ आप जानते हैं प्रवाल, तो रीफ विषय पर आधारित कोरल रीफ्स की स्थिति और संरक्षण S T A P C O R two thousand eighteen कहाँ हुआ था? लक्षद्वीप के बंगाराम आइलैंड में। बंगाराम आइलैंड आप जानते हैं लक्षद्वीप को प्रवाल द्वीप भी कहा जाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। जबकि मैंग्रोव द्वीप के लिए यानी मैंग्रोव के लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है वो है आपका पश्चिम बंगाल, काफ़ी महत्वपूर्ण है। और सबसे ज़्यादा मैंग्रोव क्षेत्र में जो वृद्धि हुई है वो है आंध्र प्रदेश में वृद्धि हुई है। दोनों पॉइंट जानिएगा आप लोग। अगर आपसे पूछा जाए तल्ले घाटी वन्य जीव अभ्यारण्य तो बस अरुणाचल प्रदेश ध्यान में रखिएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने म्यांमार के बागान में आनंद मंदिर का दौरा किया। आनंद मंदिर, मंदिर कहाँ है? म्यांमार में है। यह किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यह एक बौद्ध मंदिर है तथा मोन वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध है। बौद्ध मंदिर है इसलिए बिहार के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है आनंद मंदिर म्यांमार।
सांख्य दर्शन के प्रणेता कौन है? सबसे प्राचीनतम दर्शन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सांख्य दर्शन। कुल छह दर्शनों में सबसे प्राचीनतम सांख्य दर्शन, इसके प्रणेता कपिल मुनि है। याद रखिएगा, द्वैतवाद में विश्वास रखता है ये दर्शन। ये महत्वपूर्ण सोलह क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आया। चलिए दोस्तों, दो तीन और वीडियो हम आप तक प्रेषित करेंगे, कुछ इतिहास और कुछ राज्य व्यवस्था के, तो अपना ध्यान रखिए। लगभग पूरी तरीके से हमने करेंट अफेयर्स को कंप्लीट कर लिया है, आपका रिवीजन यहाँ कंप्लीट होता है, बाकी अब आपकी मेहनत। तो दोस्तों अपना ध्यान रखिए, नमस्कार।